आई होप आप लोग अच्छे होंगे। कई बार हम छोटी सी वैल्यू के शेयर्स अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहते हैं क्योंकि उसमें क्वांटिटी भी आपकी अच्छी उठ सकती है, एस आई पी फॉर्म में भी आप ले सकते हो, बट होता क्या है कि हम उसके पीछे का बैकग्राउंड नहीं चेक करते हैं। तो अगर ऐसे कोई छोटी वैल्यू के शेयर्स आपको मिल रहे हैं जिसका बैकग्राउंड थोड़ा भी ठीक ठाक है, तो अगर उनमें कभी भी फ्यूचर में ग्रोथ होती है तो आपको उसमें अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। खासकर अगर आज बात करें आज के स्टॉक की, तो इस स्टॉक को आईटीसी भी होल्ड करता है और ये अभी आपको आठ रुपये के आसपास में मिल रहा है। अब आठ रुपये में जो लोग भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो समझ सकते हैं कि आठ रुपये में कोई उनको बहुत ही बड़ी ब्लू चिप कंपनी जैसे फंडामेंटल्स तो नहीं मिलने वाले। तो सिंपली ये उनके लिए स्टॉक होता है कि जो थोड़ा बहुत रिस्क ले सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो आइए डिस्कस करते हैं इस स्टॉक पे। स्टॉक का नाम है एच एल वी लिमिटेड। जो स्टॉक का जिन्होंने नाम नहीं सुना है तो hotel leela का नाम अगर सुन रखा है तो ये कंपनी वही है, होटल बिजनेस में इंगेज। मार्केट कैप देख सकते हैं कि आप लगभग आपकी 600 करोड़ के आसपास की है। करंट प्राइस अभी आठ रुपये नब्बे पैसे का चल रहा है। बुक वैल्यू है सिक्स पॉइंट टू फाइव की, मीन्स स्टॉक जो है कोई अपनी बुक वैल्यू से बहुत ज़्यादा ऊपर ट्रेड नहीं कर रहा है। स्टॉक का हाई है आपका थर्टीन पॉइंट वन का, फेस वैल्यू है टू की और R O E R O C आपका निगेटिव है। ओनरशिप पैटर्न की बात की जाए तो आप देख सकते हैं प्रमोटर होल्डिंग ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट के पास की है। जून क्वार्टर से अगर आप कंपेयर करते हैं तो प्रमोटर होल्डिंग बढ़ी है। म्यूचुअल फंड्स इसको नहीं होल्ड करते, इंश्योरेंस कंपनी इसको होल्ड करती हैं, two point zero nine percent की होल्डिंग है। एफ पी आईज इसको नहीं होल्ड करती, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बैंक हालांकि इसको होल्ड करते हैं। स्टार इन्वेस्टर्स की बात की जाए तो I T C limited, I T C हर कोई जानता ही है, वो seven point five eight percent hold करता है। यूनिवर्सल होटल्स जो हैं आपको thirty six point four seven percent की होल्डिंग रखते हैं। J M financial asset reconstruction company limited twenty four point eight seven percent की होल्डिंग रखती है। रॉकफोर्ड स्टेट डेवलपर्स आपका twelve point seven nine percent की होल्डिंग रखते हैं। ई पी एस में आप देख सकते हो कि गिरावट अच्छी देखने को मिली है, हालांकि सेल्स में थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट हुई है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो खासकर यही होता है कि जब भी इस टाइप के शेयर को आप ले रहे हैं तो आपको इसको ट्रैक भी करते रहना होता है। आप देख सकते हो जब भी कभी अगर क्वार्टरली अर्निंग्स वगैरह इंप्रूवमेंट देखने को मिलती है, ई पी एस पॉजिटिव आता है तो फर्दर मूवमेंट देखने को मिल सकती है, जो अभी हम आगे भी डिस्कस करेंगे टेक्निकल चार्ट्स पे भी हेल्प लेते हुए। अगर आप ध्यान से देखें 2006 के आसपास में जाएँ तो स्टॉक आप देख सकते हो 80 प्लस के ऊपर भी ट्रेड कर चुका है। 2009 में ये आपका गिर के एटीन रुपीज़ आ गया था, देन फर्दर ये आपका गया था फिफ्टी रुपीज़ के अराउंड, वहाँ से देखिए गिरावट देखने को मिली, वहाँ से हमको डाउनफॉल ही देखने को मिल रहा है। हालांकि आपका कोविड के टाइम पे तीन रुपये का शेयर रह चुका था, वहाँ से इसमें फर्दर मूवमेंट आई, टेन रुपीज़ प्लस के आसपास तक भी ये जा चुका है। देखिए कुछ लोग ट्रेडिंग भी करना चाहते हैं तो उनके लिए भी एक अच्छी बात है कि स्टॉक जो एक पर्टिकुलर रेंज में ट्रेड कर रहा है, स्विंग ट्रेडिंग के लिए काफ़ी अच्छा है। स्टॉक आपका साढ़े आठ रुपये के आसपास पे सपोर्ट लेता है, वहाँ से ये मूवमेंट देता है। तो जिनको ट्रेड करना है उनको वेट करना है साढ़े आठ रुपये के आसपास के आने का, वहाँ पे आप स्टॉक को बाय कर सकते हैं। एट रुपीज़ का रखें स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस, और आपको देखना है स्टॉक नाइन रुपीज़ थर्टी पैसा अगर तोड़ के टिक रहा है तो वहाँ पे होल्ड करिए, वरना वहाँ पे प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। मेजर रेजिस्टेंस स्टॉक का अभी भी है आपका तेरह रुपये पंद्रह पैसे का, जो इसका फिफ्टी टू वीक हाई तेरह रुपये दस पैसे का। ओवरऑल आप देख सकते हो कि होटल बिजनेस से जुड़ी हुई कंपनी है और जो अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना चाहते हैं वो एक बात ये सोच के ज़रूर रख लें कि ये लॉन्ग टर्म वाली बेट्स होती हैं, अगर चली तो प्रॉफिट भी अच्छा हो सकता है, वरना पोजिशनल ट्रेडिंग इसमें चल रही है, पोजिशनल इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के अकॉर्डिंग। और हाँ, उतना ही पैसा लगाएं जो आपके रिस्क मैनेजमेंट को डिफाइन करता हो। ये नहीं कि छोटा शेयर है तो कितनी भी क्वांटिटी ले ली, पोर्टफोलियो जितना आप डाइवर्सिफाई रखेंगे उतना अच्छा रहेगा आपके लिए। Thank you.